Hello guys, welcome to Sandhya's Pathshala. Today I am going to take up Marathi subject of class 7th, poem number 3, माझ्या अंगणात. So let's start. Chapter 3, माझ्या अंगणात. माझ्या अंगणात मीन्स इन माय कोर्टयार्ड, जो कि होता है घर के बाहर का आंगन। लेकिन यहाँ पर जो इस कविता के कवि हैं ज्ञानेश्वर कोळी जी, उन्होंने माझ्या अंगणात मीन्स बताया है हम जो फार्मर्स के खेत होते हैं कि जब एक किसान पूरा दिन रात मेहनत करके फसल उगाता है और जब उसके खेत में अच्छी फसल उगती है तो वो कैसे अपने एक्सप्रेस करता है अपने जॉय को, अपनी खुशी को, तो उसका ही वर्णन यहाँ पर कवि ने किया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। एका वाचा मना गहू शालवाच मोती काळ्या रानात सांडल आणि माझ्या अंगणात लख चांडल पडल। गहू शालवाच मोती, गहू मीन्स गेहूँ, शालवाच मतलब ज्वारी के दाने, मोती मतलब जो गेहूँ और ज्वारी के जो बीज है उसको यहाँ पर कवि ने मोती कहा है। काळ्यात रानात सांडल मतलब जो काली मिट्टी होती है ना खेत की, वो कवि बोल रहे हैं कि जब गेहूँ और ज्वारी के जो बीज हैं वो जब मेरे खेत की काली मिट्टी में फैलाए, उसने चारों तरफ फैलाए, तो वो एक दाने से बहुत सारे दाने बने, जिससे क्या हुआ कि उसकी जो फसल हुई है वो बहुत अच्छी हुई है। और अब आणि माझ्या अंगणात लाख चांदल पर, और जो अब मेरा आंगन है वो ऐसा लग रहा है कि जिसमें चारों तरफ मूनलाइट चांदनी फैली हुई है, क्योंकि जो गेहूं और ज्वारी के जो दाने हैं जिस उससे फसल उगी वो इतनी अच्छी उगी है कि अब ऐसा लग रहा है उसका कोर्टयार्ड कि जैसे चारों तरफ चांदनी ही चांदनी फैली हुई है। चलिए नाउ नेक्स्ट स्टेंजा। काळ्याशार मातीतुनी मोती पवळ्याची रास, अंगणात माझ्या डुले रानमेवाची मिजास। अभी देखिए इसका, इसमें कवि ने क्या कहा है, काळ्याश मातीतुनी की जो काली मिट्टी है उसमें से, जो काली मिट्टी में हमने जो बीज डाले थे उसमें क्या हुआ है, काळ्याश मातीतुनी जो काली मिट्टी थी उसमें से मोती पवळ्याची रास, मोती मतलब पर्ल, और पवले, पवले होता है एक लाल रंग का रत्न होता है जिसको कोरल भी बोलते हैं इंग्लिश में, उनकी रास, रास मतलब होता है डेग, जी आपको दिख रहा है यहाँ पे, इसको डीग बोलते हैं, इंग्लिश में हीप भी बोलते हैं। तो जो काली मिट्टी में जो उन्होंने जो बीज डाले थे वो मोती और कोरल लाल रत्न के जैसे इतने बाहर आए हैं कि हमने उसका डिग बना लिया, इतनी अच्छी फसल हुई है। अंगण्यात माझ्या डुले, और जो मेरे आंगन में वो ऐसे डोल रहे हैं रानमेवाची मिजाज, जैसे कि उनका जो एटीट्यूड है वो रानमेवा जैसा हो गया है। रानमेवा मीन्स जो बेरीज और फ्रूट्स होते हैं ना, जो सिर्फ जंगल में मिलते हैं बहुत मुश्किल से, उनके जैसा उसका मिजाज हो गया है। मिजाज मतलब रुबाब, कि वो ऐसे मेरे प्राइडली मेरे आंगन में बिखरे हुए हैं मोती और जो ये रत्न है उनके डिग ऐसे पड़े हुए हैं कि वो अपना रान मेवा जैसे मिजाज दिखा रहे हैं, जैसे जो फ्रूट्स बहुत रेयरली मिलते हैं जंगल में, उनके जैसा मिजाज अपना प्राइड दिखा रहे हैं। दिला घेतला वाढतो रानातला रानमेवा, तुम्ही आम्ही सारेजण गुण्या गोविंदान खावा। अभी देखिए इसमें कवि ने क्या किया, दिला घेतला वाढतो रानातला रानमेवा। दिला मतलब देने से, घेतला मतलब लेने से, वाढतो मीन्स बढ़ता है, देने और लेने से बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। रान तला रानमेवा मतलब कि जो फार्म्स के फ्रूट्स हैं उनकी जो मिठास है वो बहुत मल्टीपल्स में बढ़ जाती है, लेने और देने से, एक दूसरे के साथ शेयर करने से उसकी मिठास कई गुना बढ़ जाती है। तुम्ही आम्ही सारे जन गुनिया गोविंदान खावा। तुम्ही आम्ही सारे जन मीन्स कि तुम और हम सब जन मिलकर गुनिया गोविंदान खावा, एक दूसरे के साथ बैठकर प्यार से जेवन करते हैं। तो इसमें कवि ने ये कहा। चलिए नेक्स्ट। जीव दमतो शिणतो घास भरवते माय, घरामंदी घरट्यात जशी दुधातली साय। इसका मतलब जीव दमतो शिणतो, जब एक किसान सुबह से शाम तक खेत में काम करके आता है तो वो थक जाता है। दमतो मतलब टायर्ड होना, थकना, शिणतो मतलब भी टायर्ड होना ही है। तो जब वो बिल्कुल थक हार के घर पर आता है, घास भरवते माए, माँ जो होती है वो उसको खाना खिलाती है। घरामंदी घरट्यात, घरामंदी मतलब घर के अंदर बैठकर उसको प्यार से खाना खिलाती है। किस तरह से खिलाती है? जशी दूधातली साय, जिस तरह से एक छोटे से घोंसले में बैठकर एक जो चिड़िया होती है वो उसको चोंच से खाना खिलाती है, उस तरह से, उसी तरह से किसान की माँ भी यहाँ उनको प्यार से खाना खिला रही है। चलिए नेक्स्ट स्टैंजा।
अंगणात आज माझ्या दाणा टिपती पाखरा, दूर अडूनिया जाता आंसू येती गालावर। इसमें देखिए कवि ने क्या किया है, अंगणात आज माझ्या, जो मेरा जो कोर्टयार्ड है, आंगन है, वो आज ऐसा लग रहा है दाना टिपती पाखरा, जिसमें क्या है, चिड़िया, बहुत सारी चिड़िया आकर दानों को अपनी चोंच से खुशी से चुग रही है। टिपने मतलब चुगना। दूर उड़निया जाता, लेकिन जब वो चुग कर दूर उड़कर चली जाएंगी, आंसू येती गालावर, आंसू जो है वो किसानों के गालों तक आ जाएंगे, उसको उस चीज़ का दुख भी होगा। ओके, चलिए अभी कविता के जो कवि हैं उनके बारे में पढ़ते हैं। ज्ञानेश्वर कोळी जी, जिनका जन्म 1956 में हुआ था और मृत्यु 2019 में हुई। जगणे माझे ये उनके प्रसिद्ध कथाग्रह हैं। आयुष्या वाटेवर, घन दाटलेले, छावणीच्या कविता, आकाश पेलताना हे कविता संग्रह हैं। ये सब जो उनकी कविता संग्रह है। और आठ आण्याचा गुल हा कथा संग्रह प्रसिद्ध। इसका मतलब आठ आण्याचा गुल जो है वो उनका प्रसिद्ध कथा संग्रह है। शेतकरी शेतात रात दिवस काम करतो। जेव्हा त्याच्या शेतात खूप धान्य पिकते तेव्हा त्याला खूप आनंद होतो। प्रस्तुत कवितेतून शेतकऱ्याच्या मनातील विविध भावनांचे वर्णन कवीने केले आहे। इसका मतलब देखिए, शेतकरी शेतात रात दिवस काम करतो। जो किसान है वो अपने खेत में क्या है, दिन रात काम करता है। जेव्हा त्याच्या शेतात खूप धान्य पिकते, मतलब जब उनका जो धान जो बीज है वो अच्छे से पक जाता है, अच्छी फसल होती है, उनके खेत हरे भरे हो जाते हैं, तेव्हा त्याला खूप आनंद होतो, जब उनको बहुत ही आनंद होता है। तो प्रस्तुत कवितेतून जो जो कविता है इसमें कवि ने कव किसान के मन की आने वाले विविध भावनाचे वर्णन कवि ने केले आहे। तो इस कविता के माध्यम से कवि ने किसानों के मन में जो अच्छे भाव आते हैं, अनेक प्रकार के जो भाव आते हैं, उनका वर्णन कवि ने किया है। तो इसमें कवि जो हमारी जो पोयम है उसका एक्सप्लेनेशन फिनिश होता है। इसके जो प्रैक्टिस सेट है उसके लिए मैं सेकंड पार्ट बनाऊंगी। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, दूसरों के साथ शेयर कीजिए और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए। Bye bye, thanks for watching.